सिनेमा अक्सर ही हमें वो दिखाता है जो हम देखना चाहते हैं, बट कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो ना चाहते हुए भी हमें देखनी पड़ती हैं। वो इन्फॉर्मेशन इंटरेस्टिंग होगी, बट उसके बारे में जानकर हम Real Life में काफ़ी डिस्टर्ब हो जाते हैं। नोएडा का आरुषि तलवार मर्डर case, रमन राघव के वर्ल्ड फेमस हथौड़े वाली किलिंग्स, या फिर लेटेस्ट netflix की documentary house of secrets जो बुराड़ी case का सच हमें दिखाती है। ऊपर बताए गए नाम काफी डरावने हैं, इवन किसी हॉरर फिल्म से भी ज्यादा भयानक हैं, बट जो फिल्म इन पे बनाई गई वो है एकदम मास्टरपीस। तो बस मैंने सोचा आपके साथ वो पांच Real Life Cases शेयर करती हूँ जिन्होंने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया, बट उनका सच, आई मीन प्रॉपर सच आज भी लोगों को नहीं पता, एंड इसीलिए we need a proper documentary या well edited film on these criminal cases. Warning, video में बोली गई बातें आपको मेंटली अफेक्ट कर सकती हैं, कुछ फोटोज भी डाले गए हैं जो नॉर्मल बिल्कुल नहीं है, तो प्लीज सोच समझकर आगे बढ़ना। Number one, the skeleton man of India. कहानी कोलकाता से शुरू होती है। एक नॉर्मल सा घर जिसमें अचानक से आग का धुआं बाहर आते हुए दिखाई देता है। पड़ोसी घबरा जाते हैं एंड पुलिस को बुलाया जाता है। जैसे ही घर का गेट तोड़ा जाता है, सामने कमरे में एक इंसान पूरी तरह खुद को जला चुका है एंड ठीक उसके बगल में एक लड़का बैठा हुआ है जिंदा। Now the scary part is, उस लड़के के बगल में पड़ी हुई है एक दूसरी लड़की की लाश जो एकदम सड़ चुकी है, उसको कीड़े खा रहे हैं लिटरली। एंड इतना ही नहीं, दो डेड बॉडीज और पड़ी हुई हैं उसी कमरे में, लेकिन ये इंसान की नहीं कुत्तों की हैं। अभी पूरा सीन इमेजिन करो, एक बंद कमरा जिसमें एक जला हुआ इंसान पड़ा है, एक लड़की की सड़ी हुई डेड बॉडी जिसपे कीड़े घूम रहे हैं एंड दो कुत्तों की लाश, और इन सब के बीच में बैठा है एक जिंदा इंसान। ये कहानी है पार्थो डे की, जो एक टाइम पे मीडिया चैनल्स का फेवरेट टॉपिक बन गया था। वो लड़का जिसने अपनी बहन की डेड बॉडी के साथ काफी टाइम तक सेक्स किया एंड अपने दो कुत्तों को तब तक भूखा रखा जब तक वो जिंदा लाश ना बन गए एंड उनका पूरा शरीर सड़ गया। नंबर टू, द तंदूर कांड। दिल्ली का एक मशहूर रेस्टोरेंट जहां पूरा शहर आना चाहता था। टेस्टी टेस्टी खाना चखने के लिए वहां अचानक एक दिन आग का काला धुआं दिखाई देता है। होटल स्टाफ से पूछताछ करने पे पता चलता है कि कुछ फालतू पेपर्स एंड गार्बेज वेस्ट को जलाया गया है, बट एक पुलिस ऑफिसर को आग में दिखाई देता है कुछ ऐसा जिसके बाद वहां मौजूद हर इंसान के होश उड़ जाते हैं। उस आग में इंसान के शरीर के छोटे छोटे टुकड़े दिखाई दे रहे थे, एक रियल बॉडी जिसको अनगिनत हिस्सों में काटकर तंदूर के अंदर जला दिया गया था और वो धीरे धीरे कैंडल की तरह पिघल रहे थे। इन्वेस्टिगेशन के बाद पता चला दैट ये बॉडी थी कांग्रेस के एक पॉलिटिकल लीडर की पत्नी की। पति को शक था कि बीवी का अफेयर चल रहा है अपने स्कूल के दोस्त के साथ, तो बस एक रात वापस लौटने पे बीवी के हाथ में फोन देखकर पति ने उस पर गोली चला दी एंड वो तुरंत मर गई ऑन the spot. बाद में होटल का मैनेजर जो इस बंदे का दोस्त था, उसकी हेल्प से बॉडी को एक बड़े चॉपर से छोटे छोटे टुकड़ों में काटा गया एंड फाइनली तंदूर में डाल के आग लगा दी गई। नंबर तीन, शीना बोरा मर्डर case. ये कहानी सबसे अजीब है एंड यकीन मानो इसके बाद आप खुद के अलावा किसी भी दूसरे इंसान पर भरोसा करना बंद कर दोगे।
अनबिलीवेबल story है ये। इंद्रानी मुखर्जी एक छोटे से शहर से बाहर निकलकर मुंबई आती है एंड सीधा स्टार ब्रॉडकास्ट चैनल के सीईओ पीटर मुखर्जी से शादी करके आईएनएक्स मीडिया की मालकिन बन जाती है। इंद्रानी के साथ एक लड़की भी थी जिसे उसने पीटर से अपनी छोटी बहन बताकर मिलवाया था, शीना बोरा। बस ये लड़की कुछ दिनों बाद अचानक से गायब हो जाती है। इंद्रानी बोलती है वो यूएस चली गई पढ़ाई करने किसी बड़े कॉलेज से, बट शीना का छोटा भाई वो पुलिस में रजिस्टर कर देता है एक कंप्लेन कि उसकी बहन काफी दिनों से गायब है जो मुंबई में अपनी माँ के साथ रहती थी। माँ कौन, यही सोच रहे होगे, इंद्रानी तो शीना की बड़ी बहन थी। झूठ, सब कुछ झूठ है। दरअसल Indrani was the mother of Sheena Bora and उसने खुद अपनी बेटी का मर्डर करवाया था, वो भी अपने एक्स हस्बैंड के साथ मिलकर। क्यों? बिकॉज उसके करंट हस्बैंड पीटर का बेटा राहुल, उससे शीना का चल रहा था लव अफेयर। एंड बात जब शादी तक पहुंच गई तो इंद्रानी का दिमाग घूम गया, अपनी बेटी की शादी विद खुद का सौतेला बेटा, नॉट पॉसिबल. बस कुछ दिनों बाद पुलिस को एक सुनसान जंगल में इंसानी हड्डियां मिलती हैं जमीन के अंदर गड़ी हुई। बाद में डीएनए सैंपल से पता चलता है दैट यस, ये शीना बोरा की ही हैं। Number four, the Dehradun mystery. एक पति जिसको उसकी पत्नी अचानक छोड़कर गायब हो जाती है एंड साथ में दो बच्चे भी रह गए हैं पापा के साथ। राजेश अपने छोटे-छोटे बच्चों का पूरा ख्याल रखता है, खाना बना के खिलाना हो या फिर पार्क में घुमाने ले जाना। पड़ोसी भी राजेश की तारीफ करने से खुद को रोक नहीं पाते। बट अचानक दिल्ली से राजेश की पत्नी का भाई देहरादून आता है एंड साथ में आती है पुलिस। फिर पूरे घर को अच्छे से सर्च करने के बाद शक की सुई अटक जाती है एक बड़े से फ्रीजर पे आके। बहुत सारे बहाने बनाने के बाद जब फाइनली पुलिस उस फ्रीजर का ताला तोड़ के उसको खोलती है तो अंदर से आती है खतरनाक बदबू एंड सामने दिखाई देते हैं पचास साठ पॉलिथीन बैग्स, वो काले वाले। हर बैग के अंदर मौजूद होता है उसकी पत्नी का एक बॉडी पार्ट जिसको मार्केट से खरीद कर लाए गए सौ मशीन से टोटल सत्तर पार्ट्स में काट दिया गया था। सत्तर काले बैग्स जिसमें इंसान बंद है। एंड किसी को शक ना हो इसीलिए राजेश रोज रात में एक बैग चुपके से ले जाके देहरादून के अलग अलग गली मोहल्ले में फेंक देता था। नंबर पांच, द निठारी कांड। ये वो case है जिसकी हेडलाइंस दिन रात टीवी न्यूज पे जरूर देखी होंगी आपने। इससे ज्यादा भयानक एंड शॉकिंग क्राइम आज तक हमारे देश की हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ। नोएडा का सबसे वीआईपी एरिया सेक्टर 31, जहां रहते हैं एकदम अमीर बिजनेसमैन टाइप लोग। बस उसके ठीक बगल में मौजूद है एक छोटा सा गांव निठारी, जहां से अचानक छोटे छोटे बच्चे गायब होना शुरू हो जाते हैं। पुलिस में कंप्लेन कराई जाती है तो सब कुछ इग्नोर हो जाता है क्योंकि मोस्टली गांव वाले सब मामूली लोग थे। कोई रिक्शा चलाता है तो कोई बड़े साहब के घर में झाड़ू पोछा करता है, तो पुलिस ने बात को हवा में उड़ा दिया। लेकिन फिर एक बंदा खड़ा होता है जो case को पुलिस की जगह सीधा कोर्ट में ले जाता है एंड तब ऑर्डर्स आते हैं निठारी case को इन्वेस्टिगेट करने के। हर गायब होने वाले बच्चे के case में सिर्फ एक चीज कॉमन थी, डी फाइव नंबर की ये बड़ी सी कोठी जिसमें रहते थे ऑस्ट्रेलिया के बिजनेसमैन मोनिंदर सिंह एंड उनका नौकर सुरेंद्र कोहली। पैसा था तो पुलिस से कनेक्शन भी अच्छा था, इसीलिए मोनिंदर सिंह से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछने की हिम्मत नहीं हो रही थी किसी की।
बट कोर्ट ने जब हड़काया तो शहर के सबसे बड़े ऑफिसर अपनी टीम के साथ कोठी के अंदर गए। पूरा घर ढूंढ लिया, कुछ भी ना मिला। पुलिस टीम की बेइज्जती होने वाली थी कि तभी घर के पीछे बने नाले के बारे में पता चला जहां बहुत सारे पॉलिथीन बैग्स पड़े हुए थे। खोल के देखा तो हर बैग में इंसान का सर और पेट के नीचे वाला हिस्सा मौजूद था, पैर वगैरह, लेकिन गर्दन से लेकर पेट वाला जो हिस्सा है वो किसी भी बैग में नहीं मिला। फिर डी फाइव में खुदाई की गई तो गायब होने वाले बच्चों के कंकाल मिले, वो भी बहुत सारे। कुछ केसेस तो रिपोर्ट भी नहीं हुए थे। एंड फाइनली जब सच सामने आया तो पैरों के नीचे से जमीन सरक गई। ये जो घर के मालिक थे मोनिंदर सिंह, ये इस कोठी में कॉल गर्ल्स को बुलाते थे फॉर एंटरटेनमेंट एंड उनका नौकर सुरिंदर ये सब कुछ चुपचाप देखता था। फिर अचानक एक दिन इंसान पे शैतान हावी हुआ एंड सुरिंदर ने घर के बाहर खेलने वाली छोटी बच्ची को टॉफी का लालच देकर अंदर बुलाया। पहले उस बच्ची को मार डाला जान से, फिर मोनिंदर सिंह के कमरे में ले जाकर उस डेड बॉडी के साथ रेप किया। देन बाथरूम में उसके छोटे छोटे टुकड़े करके फेंका नहीं, बल्कि उस मीट को किचन में लाके प्रेशर कुकर में बंद करके अच्छी तरह पकाया, फिर उसको खा गया। हाँ, सर, पैर और हाथ ये तीनों चीजें ब्लैक पॉलिथीन में बांध के नाले में फेंक दिया। सुरिंदर एक्चुअली एक साइकोपैथ था जिसको इंसान का मांस खाने का शौक था एंड मोनिंदर सिंह से इन्फ्लुएंस होकर उसने छोटे छोटे बच्चों को सेक्सुअली अब्यूज करना भी शुरू कर दिया। तो दोस्तों, ये पांच केसेस सुनने के बाद एक चीज जरूर सीखने को मिलती है, आपके पड़ोस वाले घर में कौन रहता है ये हम पता कर सकते हैं, बट क्यों रहता है और उसके दिमाग में क्या चल रहा है वो पता लगाना इम्पॉसिबल है। आप भी कमेंट करके कुछ खतरनाक केसेस के बारे में अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हो जिसके साथ आप डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कनेक्टेड हो और आज भी उसके बारे में सोचकर आपकी नींद उड़ जाती है। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.